नमस्कार संगीता के बोलते मसाले में आपका स्वागत है आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ बहुत ही जल्दी बनने वाली और स्वाद से भरपूर बिर्यानी की रेसिपी तो हम आज बनाएंगे सोया चंक बिर्यानी जिसमें आपको मिलेगा सेहद और स्वाद दोनों अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आये हैं तो इससे सब्सक्राइब करना न भूलें बेल आइकन जरूर प्रेस करें ताकि हर नई रेसिपी आप तक पहुंच सके अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो इससे लाइक करना न भूलें वेट लॉस सीजन जो हमने मेजर्मेंट जो लिया है वो कपके अनुसार लिया है आप किसी भी कटोरी से भी इसका मेजर्मेंट ले सकते हैं इस चावल को मैंने लेकर अच्छे से वाश करके थोड़ी देर के लिए भीगा कर छोड़ दिया है तकरिबन 15-20 मिनट या आधा गंटेक लिए आप इसे खुले पतीले में इस बनाकर देख रहे हैं खुले पतीले में जो चावल बनते हैं उसका स्वाद बिलकुल अलग आता है अब जब तक हमारे चावल उबल रहे हैं तब तक हम अगला step follow कर लेते हैं अब यहां लेते हैं प्याज थोड़ी सी लेंगे मटर अब पत्तागु भ भी ले सकते हैं, गाजर ले लिए हैं, यहाँ इसे बिल्कुल अच्छे से हमने छोट-छोटे टुकडों में काट लिया है, अब इसमें डालेंगे लाल मिर्च, जो साधरन हरी मिर्च आती है, वही मिर्च जो लाल होती है, उसी का इहां इस्तामाल करना है, अगर आप चाहें तो यहां करें नी तो आप साधरन हरी मिर्च का भी इस्तमाल कर सकते हैं इसमें थोड़ा सा डाल लेते हैं नमक और लाल मिर्च यह आप अपनी स्वाद के अनुसार यहां अर्जस्ट कर सकते हैं एक चमच धनिया पाउडर, वनफोर्ट चमच हल्दी, थोड़ा सा गरम मसाला इसमें अड़ कर लेते हैं अब इन सारी चीजों को डाल कर, इन सारे मसालों को डाल कर इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेते हैं अगर आप चाहें तो यहाँ सबजीयों को और भी आड़ कर सकते हैं, जो भी सबजी आप पसंद करते हैं, उसे यहाँ आड़ कर लें अब जो हमने पतीले में चावल को बॉइल होने के लिए छोड़ा था, उसे एक बार चेक कर लेते हैं आप मुझे social media पर भी फालो कर सकते हैं अब यहाँ आपने चावल पूरी तरह से बन कर तेयार हैं, चावल को पूरी तरह से यहाँ कुक नहीं करना है अब यहाँ आगे के step के लिए मैंने ले लिया oil, यह मैंने olive oil का ही यूज किया है अगर आप चाहें तो इसे घी में भी बना सकते हैं, बटर का भी इस्तमाल कर सकते हैं पर क्यूंकि हम वेट लॉस के लिए देख रहे हैं, इसलिए यहां मैंने ओलिव ओईल ही यूज किया है अब इसमें थोड़ा सा डाल लेते हैं, जीरा, अब यहां दो पत्तियां आप डालनें तेज पत्ते की और अब इसमें कुछ लॉंग थोड़ी से दाल चीनी और 8-10 काली मिष डाल लेते हैं, थोड़ी से डालते हैं इसमें हींग अब जो हमने यहाँ पहले मैरिनेट होने के लिए जो सब्जियों को रखा हुआ था इन सब्जियों को आप मैरिनेट करके तकरीबन आदे गंटे के लिए छोड़ दें आदे गंटे में यह सारी सब्जियां अच्छे से मैरिनेट हो जाती है जो हमने मसाले डाल कर और इन सब्जियों को और धाई के साथ छोड़ा था वो अच्छे से मैरिनेट हो चुकी है अब वो जो सब्जियां थी उसे यहां हमने जो तेल गरम किया था उसमें अड़ कर देते हैं अच्छे से इसे मिक्स कर लेते हैं ये जो आज हम बिर्यानी बना रहे हैं ये सभी लोगों को बहुत पसंद आती है और इसमें अगर आप चाहें तो बिंस, मश्रूम, गोभी किसी भी तरह की सब्जी जो आपको पसंद हो उसे यहाँ एड़ कर सकते हैं थोड़ा सा इसमें मुझे लाल मिर्च थोड़ी कम लग रही है तो थोड़ी मैंने लाल मिर्च यहाँ और एड़ किया है थोड़ा सा हल्दी पावडर और एड़ किया है आप मसाले अपनी पसंद की अनुसार एड़ कर सकते हैं कोई भी सबजी या कोई भी हम जो रेसिपी बन आते हैं उसमें मसालों का बहुत ही important role होता है अब यहां थोड़े से मैंने add की हैं आलू यह बिल्कुल जो कच्छे आलू होते हैं उन्हें अच्छे से काट कर यहां add कर लेना है अगर आप आलू पसंद करते हैं तो यहां add करें अब इन सारी सब्जियों को डालने के बाद हम इसे lead लगा कर तकरीबन पांच मिनट के लिए छोड़ देते हैं फ्लेम को हमें यह medium ही रखना है high flame पर इसे बिल्कुल भी तैयार नहीं करना है पांच मिनट छोड़ने के बाद मैंने यहां add को अच्छे से काट कर यहां डाल लि यहां थोड़ी सी सब्जियां भी कच्ची हैं तो थोड़ा हम इसे और थोड़ी देर के लिए छोड़ देते हैं पांच मिनट के लिए फिर मैंने इसे ढखकर छोड़ दिया है अब देखते हैं यह जो हमने marinate kiwi सब्जियां इसमें डाली हैं वो अच्छे से अपनी पकर तै अब इसमें डाल लेते हैं थोड़ी सी इलाइची अगर आपके पास छोटी वाली इलाइची है तो आप यहां पर दो इलाइची आड़ कर सकते हैं नहीं तो जो बड़ी वाली इलाइची आती है आप उसके दाने भी ले सकते हैं उसे भी आड़ कर सकते हैं यह देखिए जब हम पुलाव खा रहे हों तो क्रंची से सबजी आएं तो उसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है ये पुलाव जिस स्टेज में बॉइल हो गए हैं उसके बाद इसका पानी पूरी तरह से निकाल देना है और पतीले में इसे छोड़ देना है इसे ढखकर नहीं छोड़ना हमें चावल जो हमने बॉइल किये थे तकरीबन 80% हमने चावल बॉइल किये हैं और उसके बाद पानी निकाल कर हम इसे ओपन छोड़ देंगे तकि इसकी जो भाप है वो पूरी तरह से निकल जाए अगर लीड हम इस पर लगा के छोड़ते हैं तो चावल अपने ओवर कुक हो जाते हैं ओवर कुक हमें यहां चावल को बिल्कुल भी नहीं करना है अब यहां चावल को अड़ करने के बाद इसे बिल्कुल हलके हातों से बिल्कुल अच्छे से मिक्स कर लेना है बड़े चम्मच का आप इस्तमाल ना करें यह बिल्कुल हलके हाथों से हमें मिक्स करना है ताकि जो हमारे चावल है वो टूटे नहीं बिल्कुल खिले खिले चावल हमें आज यहां चाहिए पूरी तरह से अपनी जो बिर्यानी थी वो बन कर तयार हो चुकी है अब यहां इसे गार्णिश कर लेते हैं हरे धनिये के साथ आपको मेरी वेट लॉस जो जर्णी हमने स्टार्ट किये वो कैसी लग रही है यह मुझे कमेंट करकर जरूर बताएं और आज जो हमने ये बिर्यानी तैयार की है वो आपको कैसी लगी ये मुझे कमेंट करकर जरूर बताएं अब पूरी तरह से अपनी बिर्यानी बनकर तैयार हो चुकी है उसके प्लेटिंग कर लेते हैं जिस वक्त आप इसे खाएं उसी वक्त इसे सर्व करें जब हमने इसे बना लिया है उसके बाद लीड लगाकर गैस को आफ करके हमें छोड़ देना है और लीड लगाकर ही छोड़ना है ताकि जो हमारे पुलाव हैं उसकी बहुत ही अच्छी खुश्बू हमें मिलती रहे बहुत ज़्यादा देर के लिए इसे लीड लगाकर नहीं छोड़ रहे हैं अब यहां इसकी अच्छे से प्लेटिंग कर लिए इसको गार्णिश कर लिए हरे धनिये के साथ चाहें तो इसे simply ऐसे खाएं चाहें तो आप इसे रायते के साथ खाएं यहां थोड़ा सा इसके ऊपर हम ड़ लेते हैं देशी घी देशीगी जब भी हम चावल में या दाल में अड़ करते हैं तो उसका एक बहुत ही अच्छा फ्लेवर हमें मिल जाता है यह पूरी तरह से अपने सोया चंग बिर्यानी पूरी तरह से बन कर तयार है आप इस बिर्यानी को बनाएं और इंजॉय करें और आपको यह बिर्यानी कैसी लगी यह मुझे कमेंट करकर जरूर बताएं और भी किसी तरह की अगर आप बिर्यानी चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट जरूर करें अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब जरूर करें और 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 भी नहीं नहीं रेसिपीज के लिए आप यहां क्लिक करकर नए वीडियो को देख सकते हैं